दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं EDU BAGICHA। तो दोस्तों आज हम लोग ऐसा टॉपिक लेके आए हैं जिसके बिना हम लोग ज़िंदगी की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। तो वो टॉपिक क्या है? तो वो टॉपिक है आज Blood. आज हम रक्त रुधिर के बारे में पढ़ेंगे, रुधिर के बारे में समझेंगे कि ये हमारे दैनिक जीवन में और ये हमारे हमको जीवित रखने में इसका कितना योगदान है। तो आइए देखते हैं Blood. तो blood connects parts of the body to each other. Blood जो है बॉडी के हर एक पार्ट्स को एक दूसरे से कनेक्ट करके रखता है। यानी कहने का मतलब क्या है कि अगर ये देखा जाए तो ये एक संयोजी ऊतक की तरह काम करता है। यानी कि <clears throat> ये जितने भी पार्ट्स हैं top to top to bottom, ये सारे पार्ट्स को आपस में कनेक्ट करके रखता है ये Blood. देखते हैं कि ये स्टडी ऑफ blood, इस Blood के अध्ययन को हम क्या कहेंगे। तो स्टडी ऑफ blood को या तो हम सेरोलॉजी कह सकते हैं या फिर हेमेटोलॉजी भी कह सकते हैं। ठीक है, study of blood is known as serology और हेमेटोलॉजी। यह शरीर के कुल वजन का, मान लीजिए किसी का वजन 100 केजी है तो 100 केजी का 7% उसका Blood होगा। तो यह अनुमानित है कि यह शरीर के कुल वजन का 7% होता है। ठीक है, अब देखिए यह एक संयोजी ऊतक है, कनेक्टिंग टिश्यू, जिस पे हम लोग पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि ये सारे पार्ट्स को कनेक्ट करके रखता है। क्लियर, इसलिए इसको हम लोग संयोजी ऊतक कहते हैं। ठीक है, यह एक नेचुरल कोलाइड भी है। नेचुरल कोलाइड यानी प्राकृतिक कोलाइड है। कोलाइड कहने का तात्पर्य हमें, हमसे, हमको उस बिंदु से है कि कोलाइड जो है ऐसा लिक्विड को हम कहेंगे जिसको अगर किसी चीज़ में अगर छाना जाए तो 100% उस पार ना जाए, उसको कोलाइड कहेंगे। जैसे पानी को छान दिया जाए किसी कपड़े में रख के तो पूरा का पूरा उस पार चला जाएगा, तो वैसी लिक्विड को हम कोलाइड नहीं कहेंगे, कुछ गाढ़े लिक्विड को हम लोग कोलाइड कह सकते हैं। ठीक है, तो यह भी एक नेचुरल कोलाइड की तरह काम करता है। जिसकी पीएच वैल्यू की बात करें तो इसकी पीएच वैल्यू 7.4 होती है। अब जब क्लियर है कि जब 7.4 होती है तो स्पष्टतः इसका जो नेचर है ये क्षारीय होगा। बिल्कुल, चूँकि हम लोग पहले से जानते हैं कि 7 होता है न्यूट्रल उदासीन, 7 से नीचे होता है अम्लीय और 7 से ज़्यादा होता है क्षारीय। तो 7.4 है तो इसका क्या होगा, क्षारीय होगा, यानी ये बेसिक होगा। चलिए बात करें इसमें, यहाँ जैसे हम लोग कुल वजन का 7% बोल दिए हैं ओवरऑल में, अगर हम देखें कि ये मतलब अप्रोक्सीमेटली कितना होता है तो 5 लीटर मान लीजिए, कहीं कहीं 5 से 7 लीटर भी देता है। ठीक है, तो अगर मेल की बात करें तो मेल में 5.5 एवरेज के तौर पे लिया गया है 5.5 लीटर, जबकि फीमेल में ओनली 5 मीटर, 5 लीटर। क्यों? क्योंकि ये फीमेल में 5 लीटर होता है, इसका मतलब क्या हुआ कि मेल से हमेशा आधा लीटर कम फीमेल में Blood होता है। ठीक है, अब इसका कॉन्सेप्ट हम आगे समझेंगे, तब तक हम फिलहाल देखते हैं कि ये Formation of blood, ये आखिर Blood जो है जिसका ये सब हम लोग उसका परिचय देखे हैं, डिफिनीशन उसका देखे हैं, तो ये Blood का निर्माण कहाँ होगा। तो ये Blood का निर्माण अगर बात करें एडल्ट में, यानी एक वयस्क मनुष्य में, तो वयस्क मनुष्य में Blood का निर्माण होता है Bone marrow में। अब ये Bone marrow kya h, हिंदी में इसको अस्थि मज्जा बोलते हैं। ये अस्थि मज्जा है क्या? अस्थि मज्जा हम उस पार्ट को कहेंगे, जैसे मान लीजिए कि आप कभी चिकन मटन खाए होंगे तो उसके जो बोन बोन्स होते हैं, बोन्स के अंदर भी कभी चूस चूस के खाए होंगे, याद होगा, तो उसके अंदर जो सब्सटेंस होता है जिसको चूस के खा लिया जाता है, के अंदर वाला पार्ट, उसी को हम Bone marrow कहेंगे। और उसी Bone marrow में होता है क्या, बनता है Blood. <coughs> बात करें छोटे बच्चों में, छोटे बच्चे का से तात्पर्य मेरा है एम्ब्रॉय का। एम्ब्रॉय का मतलब जो भ्रूण बोलते हैं, जिस जो कि अभी गर्भावस्था में है, अभी पैदा नहीं लिया है, वैसे सिचुएशन में अगर देखा जाए तो उस सिचुएशन में बच्चे के लीवर में, लीवर के मीसोडर्म एक पार्ट होता है। बेसिकली हम लीवर याद रख सकते हैं कि लीवर में भ्रूण में भ्रूण में जो बच्चा होता है, यानी गर्भ में जो बच्चा होता है, वहाँ उसका Blood कहाँ बनता है, तो उसके लीवर में बनता है। ठीक है, अब देखते हैं कि ये Blood बनता तो है, पर डे हम लोग खाते हैं, पर डे Blood बनता है, तो क्या ये Blood बनता है तो कहीं ना कहीं ये स्टोर तो होता होगा, कहीं ना कहीं ये जमा तो रहता होगा, बिल्कुल। तो उसी स्टोर के बारे में समझेंगे कि ये Blood स्टोर होता है स्प्लीन में। स्प्लीन एक ऑर्गन है जिसको हम लोग प्लीहा बोलेंगे, या बोलचाल के भाषा में इसको हम लोग तिल्ली भी बोलते हैं। देखिए ना, मटन वटन कटता है कहीं तो वहाँ पे एक मतलब क्या बोलते हैं, कत्था कलर का एक होता है, मतलब फ्लैट सरफेस की तरह होता है तिल्ली। लोग कहता है तिल्ली भी मतलब खाया, खाने के लिए लोग लेके जाता है, तो उसी तिल्ली को हम लोग प्लीहा स्प्लीन बोलते हैं। उसी में Blood स्टोर होता है। तो अब एक बात बताइए, जब Blood स्टोर हुआ स्प्लीन में, तो क्या हम लोग उस स्टोर किए हुए Blood को Blood बैंक कह सकते हैं कि नहीं? जैसे हम लोग अपने पैसा है, रुपया पैसा कहाँ स्टोर करते हैं, किसी न किसी बैंक में, तो उसको बैंक बोल सकते हैं। ठीक वैसे ही यहाँ Blood स्टोर हो रहा है तो इसको Blood बैंक बोल सकते हैं। जी बिल्कुल। तो स्प्लीन को हम लोग Blood बैंक भी बोलते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत? अब देखिए इसमें Blood बहुत आगे चल के हम लोग पढ़ेंगे, RBC, WBC, PLATELETS वगैरह पढ़ेंगे, तो उसमें RBC जो होता है रेड Blood कॉर्पसल्स, ये रेड Blood का ग्रेवयार्ड, ग्रेवयार्ड का मतलब होता है कब्रिस्तान। अब देखिए कि Blood तो पर डे बनता है, तो पर डे बनता है तो जितना यूज होगा उतना ही तो यूज होगा, बाकी Blood अगर डेड भी तो करता है, Blood मरता भी तो है, डिस्ट्रॉय भी तो होता है, बिल्कुल होता है। अगर ज़रा सोचिए कि ये Blood डिस्ट्रॉय ना होता हो तो हम लोग क्या हो जाते हैं, हम लोग तो मतलब क्या बोले कि एलिफेंट से भी मोटा हो जाते, इतना Blood होता बॉडी में। तो देखिए सिस्टम एक ऐसे तरीके से बना है कि उसका यूज भी हो रहा है और उसका नाश भी हो रहा है। ठीक है, तो ये Blood बनता है Bone marrow में, जमा रहता है स्प्लीन में। अब देखेंगे ये Blood मरता कहाँ है, मरता है तो कहाँ रहता है, तो ये RBC का ग्रेवयार्ड यानी कब्रिस्तान हम लोग बोलते हैं स्प्लीन को, यानी स्प्लीन में RBC जाकर मर जाता है। ठीक है, इसका लाइफ साइकिल हम देखेंगे कि कितने दिनों के बाद ये मरता है, आगे देखेंगे। अब देखते हैं यहाँ RBC जब बात आई कि Blood का रेड, तो ये Blood रेड क्यों होता है, Blood रेड क्यों दिखता है, तो हीमोग्लोबिन के चलते, हीमोग्लोबिन के चलते क्या होता है, Blood रेड दिखता है। क्लियर। जैसे कि पर्णहरित जो होता है पेड़ों में, क्लोरोफिल जिसको बोलते हैं, तो क्लोरोफिल के चलते पत्तियां हरी दिखती है, ठीक वैसे ही हीमोग्लोबिन के चलते Blood जो है रेड दिखता है। अब बात करें हीमोग्लोबिन की, इसकी भी मात्रा की बात करें जाए तो यहाँ मेल और फीमेल दोनों में वैरी कर जाता है। मेल में 14 ग्राम प्रति डेकालीटर, ये डेकालीटर में इसका माप होता है, 14 ग्राम प्रति डेकालीटर मेल में होता है, जबकि बात करें फीमेल की तो उसमें 13 ग्राम प्रति डेकालीटर होता है। यानी यहाँ से आप अंदाज़ लगा सकते हैं कि एक ग्राम एक डेकालीटर में, यहाँ देखिए <clears throat> प्रति डेकालीटर में एक ग्राम का डिफरेंस है, बिल्कुल। तो जब प्रति डेकालीटर में एक ग्राम का डिफरेंस यहाँ नज़र आ रहा है तो ओवरऑल में तो मतलब क्लियर है कि हाफ लीटर कम होगा यहाँ से, चूँकि 5.5 लीटर मेल में और 5 लीटर ओनली फीमेल में, तो यहाँ क्लियर हो गया। अब देखते हैं कि ये जो यहाँ कमी हो रही है, ठीक है, तो अब देखिए हीमोग्लोबिन में फेरस पाया जाता है जिसको आयरन कहते हैं, तो फेरस पाया जाता है यानी हीमोग्लोबिन में आयरन पाया जाता है। तो आयरन जब पाया जाएगा तो जिस भी चीज़ में आयरन होता है उसमें स्ट्रांगनेस आएगी कि नहीं, मजबूती आएगी कि नहीं, ऑब्वियसली आएगी। तो वैसे ही मेल में जब Blood ज़्यादा होगा तो Blood में एफी होता है यानी फेरस होता है, तो Blood ज़्यादा होगा तो आयरन भी ज़्यादा होगा, आयरन ज़्यादा होगा तो उसमें मजबूती भी ज़्यादा होगी। और यही कारण है कि एक मेल का शरीर फीमेल के शरीर से स्ट्रांग और ताकतवर होता है।
क्लियर। किसी मेल के बॉडी को टच करके देखिएगा तो उसका जो बॉडी जितना हार्ड लगेगा, फीमेल का बॉडी उतना हार्ड नहीं लगेगा। अब कारण समझ गए कि क्यों ऐसा होता है, तो ये बात, ये हीमोग्लोबिन, Blood और फेरस का कारनामा है। क्लियर। देखते हैं Blood का फंक्शन, यानी इसका कार्य को अगर देखा जाए तो Blood का कार्य होता है टेम्परेचर को बैलेंस करके रखने में। बॉडी का टेम्परेचर को बैलेंस करके रखता है। कैसे बैलेंस करके रखता है? ये जो Blood है ये तो सर्कुलेट करता है ओवरऑल बॉडी में, तो जब सर्कुलेट होगा, ऐसे समझिए ना कि जब आप दौड़ोगे, तो जब आप दौड़ रहे हो तो बॉडी में ऑटोमेटिक गर्मी होगी। ये गर्मी होती कैसे है ये बताइए। ये गर्मी होती है जब हम दौड़ेंगे तो Blood सर्कुलेशन फास्ट होगा, Blood सर्कुलेशन फास्ट होगा तो अंदर बॉडी में गर्मी आती है। तो वैसे ही Blood तो हमेशा ये ट्रांसपोर्टेशन का काम करता ही रहता है, तो इसलिए बॉडी में जो एक टेम्परेचर होता है, जो हम लोग का जैसे सामान्य टेम्परेचर कितना होता है, सैंतीस डिग्री सेल्सियस या 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट, जो कि पैमाना पे हम लोग रखते हैं, उतना ये बैलेंस करके टेम्परेचर को रखता है। दूसरा बात देखें तो इसमें O2 और CO2, अभी हम लोगों ने जस्ट कुछ दिनों पहले वीडियो में हम लोग देखे होंगे, जिसमें रेस्पिरेटरी सिस्टम में हम देखे होंगे कि ये ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन करता है। लंग्स से, एल्वियोली से ऑक्सीजन को लेकर के पूरे बॉडी के पार्ट तक पहुंचाता है और वहां क्रेब्स चक्र के फलस्वरूप उत्पन्न हुए कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर के फिर लंग्स में लेकर छोड़ता है और लंग्स उसको डायफ्राम की मदद से बाहर निकालती है। यानी ये Blood जो है O2 और CO2 का परिवहन पूरे बॉडी में करता है। क्लियर। साथ ही साथ ये कुछ न्यूट्रिएंट्स का भी परिवहन करता है, कुछ पोषक पदार्थों का भी परिवहन करता है। क्लियर। अब हम देखेंगे कि ये Blood जो है, ये Blood को कितने पार्ट में बांटा गया है। ठीक है, तो देखते हैं हम कि ये Plasma, Blood को दो भागों में बांट दिया गया, Plasma में और कार्पल्स में। Plasma टोटल Blood का अकेला 55 से 60 प्रतिशत तक होता है। ठीक है, यह Blood का लिक्विड यानी तरल पदार्थ होता है। बात करें कार्पल्स की, तो कार्पल्स टोटल Blood का 40 से 45 प्रतिशत तक होता है। यह गाढ़ा, थोड़ा गाढ़ा होता है, यानी Blood में का गाढ़ापन अगर निकाल दिया जाए तो जो बचेगा वो Plasma हो जाएगा, उसमें ये मिलेगा तब ये गाढ़ा होगा। ठीक है, Plasma की कलर की बात करें तो ये येलो कलर का होता है। क्यों होता है येलो कलर का? तो इसी बिलीरुबिन के चलते, बिलीरुबिन के चलते ये येलो कलर का होता है। बात करें कार्पल्स की तो ये रेड कलर का होता है, और ये क्यों रेड कलर होता है हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं, यानी कि हीमोग्लोबिन के चलते ये रेड कलर का दिखता है, ठीक है। अब कार्पल्स के तीन पार्ट हैं, RBC, WBC और PLATELETS. RBC का टेक्निकल या बायोलॉजिकल नेम जो है Arithrocyte, यानी रेड Blood कॉर्पसल्स का Arithrocyte, व्हाइट Blood कॉर्पसल्स का ल्यूकोसाइट और PLATELETS को हम लोग Thrombocyte कहेंगे। इस ल्यूकोसाइट से याद, याद रखने का एक टर्म है, जैसे कि WBC के घटने से या WBC के बढ़ जाने से ल्यू-, ल्यूकेमिया नामक रोग हो जाती है, जो कि कैंसर कहते हैं उसको, ठीक है। तो इसी ल्यूकोसाइट से ही ल्यूकेमिया बना है, तो इसे याद रहेगा। चलिए RBC की हम संख्या की बात करें तो RBC की संख्या 50 लाख होती है, 50 लाख RBC की संख्या होती है। अगर मिलियन में बात करें तो 5 मिलियन होती है, ठीक है। WBC की संख्या की बात की जाए तो 10,000 होती है WBC की संख्या, ठीक है। और PLATELETS की संख्या 2 लाख होती है, कहीं-कहीं आपको 1.5 से 2 लाख भी मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। ओवरऑल में आप 2 लाख याद रख सकते हैं कि PLATELETS की संख्या कितनी होती है, 2 लाख। तो ये देखिए, ये हमेशा एग्जाम में पूछते रहता है, RBC की संख्या 50 लाख, WBC की संख्या 10,000 और PLATELETS की संख्या 2 लाख, ठीक है। बात करें इसके लाइफ साइकिल की, यानी इसके जीवन काल की बात की जाए कि ये कितने दिनों के बाद ये डेड होता है, मरता है, तो देखते हैं जीवन काल कि 120 दिनों के बाद RBC मर जाता है, यानी 120 दिन के बाद RBC डेड हो जाता है। और ये डेड होके कहाँ, कहाँ जाता है, वहीं स्प्लीन में, जो कि RBC का ग्रेवयार्ड हमने कुछ समय पहले ही चर्चा किया था कि RBC का ग्रेवयार्ड किसको कहते थे, स्प्लीन को, जहां ये मर के जाता है, यानी 120 दिनों के बाद। WBC की बात की जाए तो ये मात्र 4 दिनों में ये ख़त्म हो जाता है, ठीक है। और PLATELETS की बात की जाए तो 7 दिन में ये डेड हो जाता है, ठीक है। अब देखिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ इसकी साइज की बात करते हैं। अब देखिए संख्या में तो सबसे बड़ा कौन है, RBC है, लेकिन यही क्वेश्चन फंसाएगा। बच्चे ज़्यादातर याद रखते हैं कि हाँ RBC की संख्या 50 लाख है सबसे ज़्यादा, लेकिन क्वेश्चन पूछ देगा उसकी साइज की कि सबसे बड़ी क्या होगी, कार्पल्स में सबसे बड़ा क्या होगा। तो हम लोग तो 50 लाख याद रखे हैं, तुरंत स्टूडेंट क्या करते हैं कि 50 लाख वाला यानी RBC लगा देंगे, लेकिन नहीं, यही गलती नहीं करना है। अब देखते हैं आकार की बात जब की जाए तो यहाँ WBC सबसे बड़ा होता है, सबसे बड़ा WBC, फिर RBC और देन PLATELETS, यानी सबसे छोटा PLATELETS, उसके बाद क्या होता है RBC और सबसे बड़ा WBC. ये बात हमेशा ध्यान में रखने वाली बात है, ठीक है। बात करें इसके रेशियो की तो रेशियो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मेनली लोग दो तरह का रेशियो याद रखता है, यानी कि RBC और WBC के बीच का रेशियो याद रख रख लेते हैं और PLATELETS का नहीं रखते हैं। हो सके PLATELETS का भी पूछ दे तो उसके लिए ध्यान रखेंगे कि RBC is to WBC is to platelets, यानी छः सौ अनुपात एक अनुपात चालीस, यही रेशियो होता है इसका, छः सौ अनुपात एक अनुपात चालीस। ये बात ध्यान में रखना है, ठीक है। हाँ, हम बात करें इस RBC के बारे में, बारी बारी से सबके बारे में RBC, WBC और PLATELETS के बारे में बात करेंगे। अब देखते हैं RBC के बारे में। तो ये RBC आकार में गोल होता है, यानी ये गोलाकार होता है और बीच में हल्का चपटा होता है, बीच में हल्का चपटा और गोलाकार होता है। ये RBC का आकार है, ठीक है। RBC का एक और गुण है कि जैसे जैसे हम ऊंचाई पर बढ़ते जाएंगे इसकी आकार में वृद्धि होती जाएगी, यानी इसका आकार जो है बढ़ता जाएगा। यानी देखिए ऊंचाई पे हम बढ़ रहे हैं और आकार भी इसका बढ़ रहा है, तो ये तो क्लियर है याद करने में कि ऊंचाई पे बढ़ना है, इसमें भी बढ़ना है और उसका आकार जो है वो भी बढ़ ही रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो जैसे जैसे ऊंचाई पे बढ़ते हैं RBC का आकार भी बड़ा होते जाता है, क्लियर। ये बॉडी को एक्टिव बनाता है, यानी कि चुस्ती, तंदुरुस्ती, फुर्ती प्रदान करता है, हमेशा एक्टिवनेस रहता है एकदम। RBC जिसमें ज़्यादा होगा वो आदमी हमेशा एक्टिव रहता है। RBC की ही कमी हो जाने के चलते आलस आने लगता है, नींद आने लगता है, ठीक है। तो ये एकदम RBC को स्ट्रॉन्ग, खासकर स्टूडेंट लाइफ में तो RBC को बिल्कुल स्ट्रॉन्ग करके रखना है, ठीक है, तब ना हम किसी मंजिल को पाने के लिए लगातार मेहनत कर सकते हैं, कर पाएंगे बिल्कुल। तो ठीक है, इसलिए RBC को पाने के लिए एकदम ध्यान रखना है। ये बॉडी को एक्टिव बनाता है। इसमें न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है, न्यूक्लियस यानी नाभिक होता है, केंद्रक नहीं पाया जाता है, यानी जिसमें जिस किसी चीज़ में न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है वो डीएनए और आरएनए का पता उससे नहीं लग सकता है, क्लियर। चलिए, ये कार्पल्स का 95% होता है। हमने देखा कि कार्पल्स, देखिए हमने देखा क्या कि ये जो कार्पल्स है ये कितना होता है, चालीस से पैंतालीस प्रतिशत होता है, जबकि Plasma की बात करें तो Plasma अकेले पचपन से साठ प्रतिशत तक होती है। तो यहाँ देखिए ध्यान देने वाली बात है, इस कार्पल्स का, इसमें तीन भाग था, RBC, WBC और PLATELETS. तो इस 40 से 45 प्रतिशत वाले भाग का अकेला पंचानवे परसेंट RBC होता है। यहाँ क्वेश्चन पूछ के फंसा सकता है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन पूछ देगा कि Blood में सबसे ज़्यादा परसेंटेज किसकी होती है। तो Blood में सबसे ज़्यादा पूछा है, न कि कार्पल्स में सबसे ज़्यादा पूछा है। और हम लोग यही इसको रट लेते हैं, जो ऑब्जेक्टिव रटने वाला स्टूडेंट है इसी को रट लेते हैं। कार्पल्स का 95% होता है, RBC बिल्कुल सही, लेकिन क्वेश्चन पूछता है कि Blood में सबसे ज़्यादा परसेंटेज किसकी होती है, तो Blood में तो सबसे ज़्यादा परसेंटेज इस Plasma की ना होती है, 55 से 60%। ये कार्पल्स की बात पूछेगा कि कार्पल्स में सबसे ज़्यादा परसेंटेज किसकी होती है, तब हम कहेंगे कि RBC का। क्लियर? तो इस चीज़ को ध्यान रखना है कि Blood में सबसे ज़्यादा प्रतिशत किसकी, Plasma की, और कार्पल्स में सबसे ज़्यादा परसेंटेज किसकी, RBC की। क्लियर? No doubt. चलिए अब बात करते हैं हम WBC के बारे में। इसकी आकार की मतलब कोई निश्चित नहीं है, यानी अनिश्चित आकार है इसका। ठीक है, बात करें कि ये हमारे बॉडी को क्या करता है, ये हमारे बॉडी की रोग रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। यानी हमारे बॉडी पर जितने भी अटैक होने वाले बीमारी हैं उनसे लड़ने का काम करता है और बॉडी को बचाने का काम करता है। क्लियर? जो कि हमारे लिए बहुत माने उपयोगी है। उपयोगी तो सब है, लेकिन ये भी बहुत उपयोगी है कि जो रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा के रखता है। जैसे देखिए, कोई छींक देता है, कोई खांस देता है, तो उसके बगल में कोई होता है उसको तुरंत लग जाती है सर्दी जुकाम। तो जिसका R W B C strong होता है वो छींकने से और खांसने से उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, उसको नहीं होगा। ठीक है, लेकिन किसी किसी का WBC कमज़ोर होता है तो कोई बगल में छींक देगा तो समझिए उसी टाइम से उसको भी छींक खांसी शुरू हो जाती है, यानी उसका WBC कमज़ोर है। यानी WBC स्ट्रांग होगा तब वो हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाए रहेगा। ठीक है, इसमें न्यूक्लियस होता है, यानी हम किसी का WBC ले लें तो उससे उसके डीएनए और आरएनए का पता लगा सकते हैं। ठीक है, इसमें देखिए, इसमें बहुत सारे पार्ट होते हैं। ये जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है इसमें किस तरह काम करते हैं आइए समझ लेते हैं। इसमें एक एंटीबॉडी होता है, एंटीबॉडी जो हमारे बॉडी की रक्षा करता है, ये हमेशा एक्टिव रहता है। यही हमको देखता है कि किसी बॉडी पे, किसी खास बॉडी पे कौन सा बीमारी अटैक किया, उसको सबसे पहले देखने का काम इस एंटीबॉडी का काम करता है, जो कि WBC में होता है। ठीक है, अब ये जो लिम्फोसाइट है, ये लिम्फोसाइट क्या करता है, उस बीमारी से लड़ने का काम करता है। मैसेज कौन देता है उसको? मैसेज देता है एंटीबॉडी। एंटीबॉडी मैसेज देता है लिम्फोसाइट को कि बॉडी में अटैक हुआ कहीं से। अब ये लिम्फोसाइट उस अटैक होने वाले पार्ट पे जाके उस बीमारी से लड़ने का काम करता है। ये इसको ये टी शेप का होता है, टी इंग्लिश का जो अल्फ़ाबेट का टी होता है ना, इसी शेप में होता है, इसीलिए इसको टी लिम्फोसाइट या टी सेल भी कहते हैं। ठीक है, तो लिम्फोसाइट अगर टी सेल का ही नाम दे तो भी समझ जाना है कि ये लिम्फोसाइट है और किससे रिलेटेड है, तो WBC से रिलेटेड है। और ये करता क्या है, ये बीमारी से लड़ने का काम करता है। ठीक है, अब लड़ने का काम करता है तो अगर लिम्फोसाइट स्ट्रांग पड़ा तो उस बीमारी के जो भी अटैक हुआ है यानी उसके पार्ट को ये मार देगा, ठीक है। अब लेकिन अगर खुद कमज़ोर पड़ जाए तो खुद मरा जाएगा, डेड हो जाएगा। तो बॉडी में कोई भी चीज़ जब डेड होता है तो उसको तो वहीं छोड़ नहीं सकते हैं, क्योंकि छोड़ देंगे तो वहीं डिकम्पोज होना शुरू होगा और भी चीज़ों को अगल बगल वाले को डिकम्पोज कर देगा। तो उसके लिए सिस्टम में देखिए क्या है, एक मोनोसाइट बना हुआ होता है। ये मोनोसाइट क्या करता है कि जैसे ही लिम्फोसाइट किसी बीमारी के को मारता है, यानी बीमारी वाले जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म उस पर अटैक किए हैं उसको मारता है, तो मारने के बाद ये मोनोसाइट उसका भक्षण कर लेता है, उसको जाकर खा जाता है, निगल जाता है, यानी उसको साफ कर देता है। क्लियर। तो अब देखते हैं, इससे एक क्वेश्चन पूछता है कि WBC में सबसे बड़ा पार्ट कौन सा होता है, तो मोनोसाइट होता है सबसे बड़ा। अब याद कैसे रखेंगे, अरे जो ज़्यादा खाएगा वही ना ज़्यादा बड़ा होगा, तो मोनोसाइट का काम ही है केवल खाना, तो बड़ा यही होगा, चाहे वो बड़ा ऐसे हो चाहे ऐसे हो, लेकिन बड़ा तो यही होगा। तो मोनोसाइट WBC का सबसे बड़ा पार्ट होता है। चलिए बात करें PLATELETS की, तो आकार में ये उत्तल लेंस के जैसे होता है। उत्तल लेंस इस तरह का आप लोग पढ़े होंगे, ऐसे ऐसे, तो ये उत्तल लेंस की तरह इसका आकार होता है। इसमें भी न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है। और ये क्या करता है, हमको एनर्जी देता है। PLATELETS ही हमको एनर्जी देता है, ठीक है, यानी हमको ऊर्जावान बनाए रखता है, ठीक है। तो एनर्जी देने का काम PLATELETS की है। PLATELETS की संख्या डेढ़ से दो लाख होती है। डेंगू रोग हो जाने पर, जब डेंगू किसी को हो जाता है तो उसमें इसी PLATELETS की संख्या कम हो जाती है, तो इंसान बहुत वीक हो जाता है, इतना वीक हो जाता है कि वो चल फिर नहीं सकता है। तो फिर उसको अच्छा से ट्रीटमेंट कराने की ज़रूरत होती है। और ये जैसे ही PLATELETS डेढ़ और दो के बीच में आएगा, आदमी एकदम स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है। तो ये रहा Blood का बेसिक, हम लोग देख लिए, उसके बारे में समझ लिए। अब हम आगे देखते हैं कि ये Blood जो है आगे इसका क्या काम है बॉडी के अंदर। आ, कहीं कटता है तो Blood क्लॉट कैसे होता है, जमता कैसे है, हेमरेज कैसे होता है, इस सब की चर्चा हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है। इसलिए आप लोग इस वीडियो को देखिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए। धन्यवाद।